urja मंत्री श्रीकांत शर्मा ने R9TV से खास बातचीत की। इस दौरान उन्होंने जनप्रतिनिधियों को लिखे अपने पत्र के बारे में बताया और कहा कि समय पर बिजली बिल जमा करने के अभियान में सहयोग के लिए उन्होंने जनप्रतिनिधियों को पत्र लिखा है और जनप्रतिनिधियों से ये अपील की है कि वो लोगों को जल्द से जल्द आसान किस्त योजना का लाभ उठाने के लिए प्रेरित करें। ऊर्जा मंत्री ने R9TV से खास बातचीत की और क्या कहा इस दौरान दिखा रहे हैं।
घरेलू उपभोक्ताओं और किसानों को लाभ पहुँचाने के लिए, उनके लिए बिल, बकाया बिल को जमा करने के लिए सरकार के द्वारा आसान किस्त योजना की शुरुआत की गई थी, जिसकी मियाद 29 फरवरी तक थी, लेकिन अब 31 मार्च कर दिया गया है। इसी को लेकर आज ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा ने सभी जनप्रतिनिधियों को, जिसमें प्रधान, सांसद और विधायक हैं, उनको एक पत्र लिखा है। पत्र में क्या लिखा है वो मंत्री जी बांधते हैं। सर, आपने एक पत्र लिखा है आज सभी विधायकों, सांसदों और प्रधानों को। पत्र में ऐसा क्या है, क्योंकि सर कहा जा रहा है कि अभी तक किसानों तक बात पहुंच नहीं पा रही थी कि मियाद बढ़ाई गई है।
सबको बिजली, पर्याप्त बिजली, निर्बाध बिजली का संकल्प उत्तर प्रदेश सरकार का है और उसमें सबसे बड़ी जो बाधा है वो बिजली चोरी है और समय पर बिल का भुगतान ना करना। लाइन हानि हमारे यहाँ काफ़ी बड़ी हुई थी, उनको हम लोगों ने कंट्रोल किया है और बड़ी तादाद में लोगों ने अपना बिल देना भी शुरू किया है, बिल का भुगतान भी शुरू किया है। लेकिन अभी भी बहुत बड़ी तादाद में है हमारे उपभोक्ता जो बकायेदार हैं, उनके लिए हमने एक निवेदन किया है, उनसे अपील की है कि आप अपना जो बिल है आप समय पर उसका भुगतान करें, जिससे सरकार की जो मंशा है 24 घंटे आपको निर्बाध बिजली देने की, वो संकल्प सरकार का पूरा हो। और इसलिए हमने सभी उपभोक्ताओं को, किसानों को भी हमने पत्र लिखा है, हमने प्रधानों को पत्र लिखा है, हमने सांसदों को, विधायकों को, निगम पार्षदों को, जितने भी जनप्रतिनिधि हैं, हमने सबको प्रयास किया है कि हमारा पत्र सब तक पहुंचे और सब इस अभियान में सहभागी हों, क्योंकि सभी को आवश्यकता है प्रदेश में 24 घंटे बिजली निर्बाध रूप से मिले, तो उसके लिए सभी लोग समय पर अपना बिल देंगे तो निश्चित रूप से ये संकल्प सरकार का पूरा होगा।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो जिस तरह से सस्ती बिजली और 24 घंटे बिजली की आपूर्ति हो सके, इसके लिए आसान किस्त योजना की शुरुआत की गई थी, जिससे बकाया बिल जमा हो सके, उसको लेकर सभी को पत्र लिख दिया गया है मंत्री के द्वारा और माना जा रहा है कि जो उसकी जागरूकता है लोगों तक पहुंच सके और 31 मार्च तक सभी अपना बकाया बिल जमा कर सके। कैमरा पर्सन प्रियांक के साथ Gagan Mishra, R nine TV, Uttar Pradesh.